हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher Academy में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम ई वी एस पेडागॉजी का तीस क्वेश्चन का एक ज़बरदस्त सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे जो भी स्टूडेंट CTET परीक्षा की तैयारी करें उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहे। तो आज का क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। पर्यावरण अध्ययन की प्राकृतिक निम्नलिखित का समर्थन नहीं करती है। तो क्वेश्चन को पूछा गया है नेगेटिव में, ऑप्शन देखते हैं इसके। फर्स्ट है बच्चे कम गलतियां कर, करें। सेकंड, बच्चों को करके सीखने का अवसर मिले। थर्ड है बच्चे बहुत से प्रश्न पूछें। फोर्थ है बच्चों की खोज करने के लिए पर्याप्त स्थान मिले। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पर्यावरण अध्ययन प्रकृति निम्नलिखित समर्थन नहीं करती है। तो क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है तो आंसर भी हमें नेगेटिव में देना होगा। हमारे यहाँ पे तीन आंसर पॉजिटिव में होंगे। चेक करते हैं। जैसे कि देखा जाए कि कम गलतियां करें, क्वेश्चन को देखा है कम गलतियां करें, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चों को सीखने का अवसर मिले, इसका पॉजिटिव ऑप्शन है। बहुत सारे प्रश्न पूछें, बच्चों से बहुत सारे प्रश्न पूछेंगे, बच्चों से बात वार्तालाप करेंगे, तो ये क्या क्वेश्चन को अकॉर्डिंग तो ये भी हमारा पॉजिटिव की तरफ जाता है। अगर देखा जाए बच्चों को खोज करने के लिए पर्याप्त पर्याप्त स्थान मिले, जैसे कि हम बच्चों को भ्रमण कराने के लिए ले जाए, तो ये भी पॉजिटिव की तरफ इशारा करता है। तो ये नेगेटिव की तरफ इशारा करता है वो हमारा फर्स्ट है, जो कि बच्चे कम गलतियां करें, ऐसा नहीं कर सकते हम, क्योंकि बच्चों को क्या है, जब बच्चे सीखेंगे तो गलतियां करेंगे। बच्चे सीख जब गलतियां करती हैं तो सीखने का पार्ट होती हैं गलतियां, तो इसलिए हम ऐसा नहीं सोच सकते। तो हमारा आंसर हो जाएगा करेक्ट फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहेंगे। क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, एडजस्ट करते हैं। एक शिक्षिका ने कक्षा फोर्थ के शिक्षार्थियों को पढ़ने के लिए पौधे अंतर वस्तु का चयन दिया या किया। उसने सीखने के लिए निम्नलिखित अवसर प्रदान किए। फर्स्ट है समूह में पत्तियों का संग्रह करना। सेकंड है पत्तियों के आकार, स्वरूप और अन्य विशेषताओं पर चर्चा करना। थर्ड है अपना वनस्पति संग्रहालय बनाना। इस प्रकार की गतिविधियां हेतु शिक्षिका को किस बात के लिए सबसे अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए? तो ये भी क्या है, नेगेटिव में पूछा गया है, प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए। तो यहां पर भी नेगेटिव में क्वेश्चन है, तो आंसर भी हमें नेगेटिव में ही देना होगा। ऑब्जेक्टिव देखते हैं इसके। जैसे कि फर्स्ट है जितने अधिक व्यक्तियों के बारे में संभव हो उतना उनके नाम याद करने में बच्चों की पहल। सेकंड है बच्चों के द्वारा कार्य का विस्तार। थर्ड है बच्चों का निरंतर गतिविधियों में लगे रहना। फोर्थ है बच्चों की परस्पर क्रिया अवलोकन और सहयोग। तो यहाँ क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया तो हमें आंसर भी नेगेटिव में देना होगा। तो जैसे कि यहाँ पे फोर्थ में दिया है परस्पर अंतःक्रिया का अवलोकन, बच्चे अगर साथ में कार्य करेंगे और अवलोकन का सहयोग करेंगे तो बच्चे से क्या सीखेंगे, निरंतर गतिविधि में करते रहेंगे बच्चे, इससे भी क्या बच्चे सीख रहे हैं, ये भी हमारे पॉजिटिव दर्शा रहा है। बच्चों के द्वारा कार्य करने का विस्तार बढ़ेगा तो क्या है, इससे ये भी हमारा पॉजिटिव की तरफ दर्शा रहा है, तो ये भी हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। हमें आंसर देना नेगेटिव में, तो हमारा नेगेटिव आंसर हो जाएगा, या हम बोलते हैं क्वेश्चन का अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर होगा वो होगा जितनी अधिक व्यक्तियों के बारे में संभव हो उतना उनके लिए या उनके नाम याद करवाने की पहल। तो यहाँ पे क्या एन सी एफ के अगेंस्ट आ गया, क्योंकि क्या है याद करवाने की बात कर रहा है, रटन प्रणाली की तरफ जा रहा है, इसलिए हमारा इसका नेगेटिव आंसर होगा और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा पॉजिटिव आंसर हो जाएगा is the correct. तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ दोस्तों के साथ में, और इतनी मेहनत करने के बाद एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्यार्थियों का आकलन करते समय पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका को निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए। पर्यावरण की शिक्षिका है उसे क्या नहीं करना चाहिए, ये ऑप्शन में चेक करना है हमें। फर्स्ट है बच्चों के पूर्व आकलन के साथ तुलना करना या करनी। सेकंड है शिक्षार्थियों की सीखने की क्षमताओं को ध्यान में रखकर सूचना दर्ज करनी। थर्ड है बच्चों के कार्यों के केवल कुछ पक्षों पर ध्यान केंद्रित करना। फोर्थ है बच्चों के कार्य से संबंधित गुणात्मक लेखन करना। तो यहां पे हमें नेगेटिव में आंसर देना है। तो ये क्या है, बच्चों के गुणात्मक उल्लेख का कार्य करना, ये क्या पॉजिटिव की तरह इशारा करते हैं, क्या बच्चों को जो कार्य कर रहे हैं वो किस प्रकार से कर रहे हैं या उनमें इंक्लूड करना, ये सारी चीज क्या पॉजिटिव की तरफ जा रहा है। अगर हम सेकंड में देखते हैं तो बच्चों के सीखने की क्षमताओं को ध्यान में रखकर सूचना दर्ज करना, क्योंकि बच्चों को सीखने का तरीका किस प्रकार से, अगर इसमें हम ध्यान रखते हुए कार्य करेंगे तो ये भी क्या है पॉजिटिव की तरफ जा रहा है हमारा। बच्चों के पूर्व आकलन के साथ तुलना करना, ये भी क्या हमारे, अगर हम पिछली तरफ देखें कि बच्चे किस प्रकार से सीख सकते हैं और उन्हीं के अकॉर्डिंग शिक्षण विधि क्लास में अपनाएंगे तो इससे भी क्या बच्चे सीखेंगे, तो ये भी पॉजिटिव की तरफ जा रहा है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, केवल बच्चों के सॉरी बच्चों के कार्यों के केवल कुछ पक्षों पर ध्यान देना, ऐसा नहीं, हमें सारे पक्षों पर ध्यान देना होगा क्योंकि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, इस तरीके से हमें सोचना होगा। तो केवल यहाँ भी नेगेटिव वर्ड भी आया जो हमारा कीवर्ड होता है, क्योंकि जिस सेंटेंस में केवल वर्ड आ जाए तो वो हमारा नेगेटिव दर्शाता है, इसलिए या क्वेश्चन भी नेगेटिव में पूछा है तो आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। साथ ही साथ प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में समुदाय सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन है यह एक बहुत सस्ता संसाधन है, सेकंड है यह आसानी से उपलब्ध होने वाला संसाधन है, थर्ड है इसमें समझदार और बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं, फोर्थ है यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है।
तो हमारा आंसर is the correct हो जाएगा फोर्थ वाला, क्योंकि यह जो प्राथमिक स्तर पर जो एनवायरमेंट क्रिएटेड होता है, ये समुदाय जो होता है वो सीखने सिखाने में महत्वपूर्ण संसाधन का एक कार्य करता है। जैसे कि वास्तविक स्थितियों में सीखने सिखाने के अवसर उपलब्ध होते हैं, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन में एक सस्ता है और सेकंड में उपलब्ध होने का संसाधन है, इस तरह की बात की गई है। थर्ड में बुजुर्ग समझदार होते हैं, इस तरह की बात की है, तो हमारे आंसर नहीं होंगे। आंसर is the best होगा हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन सॉल्व करने वाला है, स्किप करते हैं थोड़ा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। वैसे इसका आंसर वैसे पढ़ के बता देते हैं। कोई व्यक्ति तीस अगस्त दो हज़ार पंद्रह को किसी एक्सप्रेस ट्रेन में अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम जाने के लिए बैठा। वह ट्रेन में तेरह बजकर तीस मिनट बजे अहमदाबाद छूटी है और एक सितंबर दो हज़ार पंद्रह को साढ़े सात बजे त्रिवेंद्रम पहुंची है। यदि अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम के बीच की दूरी दो हज़ार दो सौ अड़सठ किमी है तो इन दोनों स्टेशनों के बीच ट्रेन की औसत चाल। तो ये क्वेश्चन क्या है, मैथ के अकॉर्डिंग सॉल्व किया जाएगा। तो आंसर बता देते हैं, बाकी आप सॉल्व कर लेना। आगे बढ़ते क्वेश्चन को, आंसर हो जाएगा इसका सेकंड वाला, आप चेक कर लेना एक बार, क्योंकि आंसर हमने ऐसे बताया देख कर ही। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गुरप्रीत पहली बार रेलगाड़ी से नई दिल्ली से चेन्नई गया। अपनी रेल यात्रा में उसकी गाड़ी के द्वारा निम्नलिखित में से किस नदी को पार करने की संभावना नहीं है। यहां पर बोला जा रहा है कि गुरप्रीत है जो रेलगाड़ी से पहली बार जा रहा है, नई दिल्ली से चेन्नई की तरफ जा रहा है, और कौन सी जो नदी है वो उसे पार नहीं करेगा। क्वेश्चन नेगेटिव पूछ, पूछा है, CTET ऐसा बहुत करता है, इसलिए हमें ऐसे क्वेश्चनों में ध्यान देना होगा। तो नहीं होगा तो वो कौन सा हो जाएगा, हमारा हो जाएगा गंगा, क्योंकि जब चेन्नई की तरफ जाएगा गंगा नदी नहीं पड़ेगी, गोदावरी पड़ेगी, कृष्णा भी पड़ेगी और नर्मदा भी पड़ेगी। तो हमारा नहीं पड़ेगी कौन सी, वो गंगा नहीं पड़ेगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में। हमारे देश में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा ठंडा रेगिस्तान है? हमारे देश में जो रेगिस्तान ठंडा पूछा गया है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, फर्स्ट है जैसलमेर, सेकंड है लद्दाख, फोर्थ थर्ड है मेघालय, फोर्थ है दार्जिलिंग। तो देखो जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है रेगिस्तान के बारे में पूछा गया है, तो ठंडा रेगिस्तान पूछा गया है, जैसलमेर गर्म होता है, मेघालय में बारिश होती रहती है, दार्जिलिंग भी ये। तो यहाँ पे जो रेगिस्तान ठंडा जाएगा वो आपने सुना होगा Ladakh is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ दोस्तों के साथ में।
कक्षा फिफ्थ की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक का एक पाठ उसी से ठंडा उसी से गर्म डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा लिखी गई एक कहानी है। उन्होंने बच्चों के लिए ऐसी कई कहानियां लिखी हैं। अपनी मृत्यु के समय वे थे। तो फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश, सेकंड है भारत के उपराष्ट्रपति, थर्ड है भारत के राष्ट्रपति, फोर्थ है भारत के प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो फिफ्थ क्लास में एक चैप्टर है उसी से ठंडा उसी से गर्म, जो कि जाकिर हुसैन जी डॉक्टर जाकिर हुसैन जी ने लिखा है, तो वो किस पद पर थे, क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो वो थे थर्ड डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो कि भारत के राष्ट्रपति थे। Is the correct answer. Next question देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ साथ में दोस्तों। खाद्य संरक्षण के लिए निम्न में से कौन सा जोड़ा ठीक नहीं है? इसमें खाद्य संरक्षण का जोड़ा दिया गया, इसमें से हम चॉइस करना है। फर्स्ट है आलू चिप्स, सेकंड है दूध पनीर, थर्ड है सेब जैम, फोर्थ है कच्चा आम अचार। तो यहाँ पे हमें संरक्षण के लिए कौन सा चॉइस करना होगा। अगर हम आलू चिप्स को देखें तो काफी समय तक हम रख सकते हैं, ठीक है। अगर सेब और जैम को देखें तो वो भी हमें काफी समय तक रख सकते हैं, और कच्चा आम अचार को भी हम काफी समय तक रख सकते हैं इकट्ठा करके अपने घरों में। और जिसे नहीं रख सकते वो क्या हुआ हमारा फर्स्ट सेकंड वाला, क्योंकि उसे क्या हम काफी दिनों तक नहीं रख पाएंगे। दूध और पनीर को ये कुछ समय बाद ही खराब हो जाता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पत्थरों के नीचे सॉरी घरों के नीचे दी गई विशिष्टताओं पर विचार कीजिए। कुछ घर दिए हैं उन पर विशेषता दी है, उन्हें विचार करना है। ए है निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं, बी है पेड़ के तनों की खिड़की से बनी ढालू छतें, सी है पत्थरों के खंभों पर जमीनों से लगभग दस से बारह फीट ऊंची पर घने बने घर, डी है पत्थर गारा और चूने से बनी मोटी दीवारें, ई है लड़की सॉरी लकड़ी के फर्श। तो इसमें दिया है लेह और लद्दाख के घरों में ऊपर दी गई कौन सी विशिष्टता पाई जाती है। तो यहाँ पे लेह लद्दाख में जो घर बनाए जाते हैं, इन जो ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, इनमें से कौन सी विशेषता पाई जाती है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो अगर देखा जाए तो हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा थर्ड वाला, क्योंकि A B sorry A D E हमारा फॉलो करता है थर्ड वाले में। कैसे? कि जो आसाम सॉरी लद्दाख में जो पाए जाते हैं वो निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं होती। यहाँ पे क्या है, पशुओं के लिए चारा इकट्ठा करती हैं, रख देती हैं पशु इस प्रकार से। अगर हम डी में देखें तो पत्थरों का जो गारा चूना से मोटी दीवारें बनी होती हैं, क्योंकि ठंड से बचने के लिए।
ठीक है, और लकड़ी के फर्श होती है इनकी। तो यही हमारा आंसर is the correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में। निम्नलिखित का अध्ययन कीजिए। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। इस घोंसले को बनाने में कई प्रकार की चीजें, यहाँ तक कि लकड़ी की शाखाएं और लोहे के तार भी होते हैं। एक पक, चालाक पक्षी भी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता है और कौवे के घोंसलों में अंडे देता है। बेचारा कौवा अपने अंडों के साथ इन अंडों को भी सहता है। तो वह पक्षी कौन सा है? तो क्वेश्चन में पूछा गया है वह पक्षी कौन सा है। कौवा तो क्या कर रहा है, घोंसला बना रहा है, तार भी प्रयोग कर रहा है, शाखाएं भी लेकर आ रहा है, ये सारी चीजें बना के है, मगर दूसरा पक्षी आता है और उसमें अंडा दे देता है, तो बेचारा क्या करता है, उन्हें भी कौवा सहता रहता है। तो कौन सा पक्षी होगा? ऑप्शन देखते हैं। किलचिड़ी फर्स्ट है, सेकंड है बसंत गौरी, थर्ड है कोयल और फोर्थ है शकरखूरा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा कोयल। कोयल ऐसा करती है, वो क्या करती है, कोयल के घोंसले में आके अपना अंडे दे देती है और बेचारे कोयल को क्या करता है, उनके उसके अंडे भी सहने पड़ते हैं। इसका करेक्ट आंसर। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में। निम्नलिखित में से कौन सा बीज नहीं है? यहाँ पे बीज के बारे में पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है गेहूं, सेकंड है काली मिर्च, थर्ड है साबूदाना, फोर्थ है सौंफ। देखो गेहूं बीज होता है, साबू सॉरी काली मिर्च बीज होता है और सौंफ भी बीज होता है, जो कि नहीं होता साबूदाना। क्या है ये? ये तने से प्राप्त होता है साबूदाना, इसलिए ये बीज नहीं होता। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साबूदाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रिहान अपने परिवार के साथ केरल जाती है, वहां उसे ऊंचे वृक्ष दिखाई पड़ते हैं जो उसके गृह नगर शिमला के ऊंचे वृक्षों से भिन्न हैं। उसने केरल में कौन से वृक्ष देखे होंगे? रिहान है वो अपने परिवार के साथ केरला जा रही है और उसने अपने घर में जो वृक्ष हैं वहां पर शिमला में थे उस प्रकार के वृक्ष देखे, मगर वो उससे अलग है। तो क्वेश्चन पूछा रहा है वो किस प्रकार के वृक्ष होंगे? तो किस प्रकार के क्वेश्चन होंगे? वो वृक्ष होंगे लीची के। कौन से होंगे? सॉरी मिस्टेक हो गई, क्वेश्चन देखते दोबारा से। तो वो जब केरल जा रही है तो इस आंसर इस होगा हमारा फर्स्ट वाला नारियल के, क्योंकि नारियल के वृक्ष ही लंबे लंबे ऊंचे ऊंचे पाए जाते हैं जो केरल की तरफ पाई जाती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहे। बेल आइकन को प्रेस कर लें। बच्चे के द्वारा सब्जी बाजार से इकट्ठी की गई निम्नलिखित सामग्री में से उन्हें परिवार सॉरी पहचानिए जिनके भीतर बीज होते हैं। थोड़ा सा डाउट हो गया क्वेश्चन पढ़ने में। तो बच्चे ने कुछ सब्जियां खरीदी बाजार से और उन्हें पहचानिए जिनमें जिनके भीतर बीज होते हैं। आलू, टमाटर, नाशपाती, चीकू, भिंडी, करेला, प्याज, खीरा। तो इस प्रकार की सब्जी ली गई है। तो हमें ऑप्शन देखनी है, जो बीज चेक करने हैं उनमें कौन कौन से होंगे। फर्स्ट है टमाटर, नाशपाती और चीकू। सेकंड है टमाटर, नाशपाती, चीकू, भिंडी, खीरा।
थर्ड है टमाटर, नाशपाती, चीकू, भिंडी, करेला, खीरा। फोर्थ है नाशपाती और चीकू। हमें छांटना क्या है? सब्जी छांटनी है। क्वेश्चन में ये चीज़ हमें बहुत जरूर पढ़नी है। पेन से भी ठीक हो रहा है यहाँ पे, इसलिए हो रहा है क्योंकि क्या पहचाना है जिनके भीतर बीज होते हैं, सब्जी छांटनी है। क्या छांटनी है हमें? सब्जी। तो आंसर उसी के अकॉर्डिंग देना होगा हमें, ठीक है। चेक करते हैं अब हमारा इसके अकॉर्डिंग आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, क्योंकि टमाटर में बीज होते हैं, नाशपाती में भी बीज होते हैं, चीकू में भी बीज होते हैं और करेला, भिंडी में भी और खीरा में भी बीज होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला। तो एक बार क्वेश्चन और देखते हैं। क्वेश्चन क्या बोला, बच्चे के द्वारा सब्जी इकट्ठा की गई है बाजार से, जो कि निम्नलिखित सामग्री में से उन्हें पहचानना है जिनके भीतर बीज हैं। तो क्या करना है, हमें सामग्री में से पहचानना है, तो जिनके पास में क्या है, बीज है, तो उस चीज को पहचानना है। तो देखा जाए तो देखो सामग्री को पहचानना है जिनके अंदर भीतर बीज है, क्योंकि ये तो क्वेश्चन में दिया बाजार से सब्जी खरीदी गई है, ये कंफ्यूज करने के लिए दिया है, पर सामग्री में से पहचानना है जिनके अंदर बीज है, ये चीज़ हमें चेक करनी है, सामग्री को पहचानना है ना कि सब्जी को, क्योंकि इसमें क्या है हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो क्योंकि इसमें चीकू चीकू और नाशपाती जो आए हुए हैं वो फल होते हैं, तो हमें सामग्री के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ये हमारा आंसर is the correct हो जाएगा थर्ड वाला। टमाटर सब्जी में आता है, नाशपाती भी हमारे फल में आता है, चीकू फल में आता है, भिंडी, करेला और खीरा ये हमारे सब्जी में आते हैं। तो देखा जाए तो हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। अगर फिर भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताना, जिससे हम नेक्स्ट वीडियो में आपकी सॉल्व प्रॉब्लम सॉल्व करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीता आंध्र प्रदेश जाती है और दो पहाड़ियां सॉरी दो साड़ियां खरीदती है जो खासतौर पर वही बनाई जाती हैं, वे क्या कहलाती हैं? फर्स्ट है पोचम पल्लवी और कलमारी, सेकंड है पोचम पल्ली और कांचीवरम, थर्ड है कलमारी और चंदेरी, फोर्थ है कलमारी और कंथा। तो नीता ने जो आंध्र प्रदेश से साड़ी ली है वहां से बनी हुई, तो उन्हें किस प्रकार से या किस प्रकार क्या कहते हैं उन्हें, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। Is the correct answer होगा हमारा फर्स्ट वाला, पोचमपल्ली और कलमारी कहा जाता है आंध्र प्रदेश की साड़ियों को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके या इकट्ठा हुए पानी से हो सकती है? कौन सी बीमारी जो पानी के रुके हुए इकट्ठा होने से हो सकती है? Is the correct answer हो जाएगा हमारा कौन सा होना चाहिए? मलेरिया। मलेरिया क्या है, उसमें मच्छर बैठते हैं, अपने लार्वा देते हैं और मच्छर क्या उन लोगों को काटते हैं, वहां रहते हैं, तो क्या है मलेरिया फैलता है वहां से, इसलिए ये बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा ठीक है? इसमें पेयर छांटना है जोड़े को। जैसे फर्स्ट है Assam Bihu, second Orissa Bharatanatyam, second third है तमिलनाडु लवड़ी, फोर्थ है कर्नाटक कथक। तो जैसे कि स्टेट दिए गए हैं और वहां के नृत्य दिए गए हैं, तो नृत्य को देखते हुए आंसर is the correct हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला बिहू। आसाम में बिहू नाटक सॉरी नृत्य किया जाता है, is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं साथ में दोस्तों को। एस्किमो अपने घर इग्लू का निर्माण बर्फ से करते हैं, इसका कारण क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देता। सेकंड है बर्फ की दीवारों के बीच मौजूदा हवा अंदर की गर्मी को बाहर नहीं जाने से रोकती है। थर्ड है बर्फ मुफ्त में मिलती है, अन्य सामग्री कीमत अधिक होगी। थर्ड है ध्रुवी सॉरी ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल बर्फ ही उपलब्ध है। तो एस्किमो एक प्रजाति होती है जो कि बर्फ जो घर बनाते हैं वो इग्लू कहलाए जाते हैं, वो बनाते हैं, वो उसका कारण क्या है, क्वेश्चन में ये चीज पूछी जा रही है। तो जैसे देखा जाए इसमें बोला गया कि बर्फ ठंडी होती है और हवा पानी को अंदर नहीं आने देती, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरे में बोला जा रहा है कि बर्फ मुफ्त में मिलती है, ऐसा भी कुछ नहीं है। ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल, यहाँ पे केवल नेगेटिव हमारा एक कीवर्ड आया हुआ है नेगेटिव, तो ये भी क्या है, नेगेटिव है, तो इसलिए केवल जहां भी सेंटेंस में आता है जो ऑप्शन हमारा नहीं होता है is the correct, इसलिए हमारा ये भी हम छोड़ देते हैं। तो आंसर हमारा जो हो जाएगा सेकंड वाला is the correct, क्योंकि बर्फ की दीवारों के बीच मौजूदा हवा अंदर की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती है, इसलिए क्या करते हैं एस्किमो प्रजाति है वो बर्फ के घर बनाते हैं इग्लू के नाम से। जो बर्फ के घर बनाए जाते हैं गोल, बाहर से दरवाजा छोटा होता है मगर अंदर ही काफी बड़े होते हैं, उन्हें हम इग्लू बोलते हैं, जो कि बर्फ के माध्यम से बनाए जाते हैं। यही इस कारण होता है बर्फ से वो बनाने का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद पेड़ की जड़ों की नहीं है? बरगद पेड़ की व्यवस्था नहीं में पूछा क्वेश्चन, CTET बहुत करता है ऐसा, क्योंकि उसको क्वेश्चन में नेगेटिव में पूछता है और हम पॉजिटिव में आंसर देते हैं। तो क्वेश्चन ऑप्शन पढ़ेंगे। फर्स्ट है जड़ें शाखाओं से नीचे लटकती हैं। सेकंड है इसमें जमीन के भीतर जड़ें होती हैं। फोर्थ है जड़ें भोजन का भंडारण करती हैं। थर्ड है सॉरी फोर्थ है ये, थर्ड जड़ें भोजन का भंडारण करती है, ये वाला था। फोर्थ है जड़ें खम्भों की तरह पेड़ को सहायता प्रदान करती हैं। तो हमें नहीं आंसर देना है। बरगद जो बरगद की जो जड़ें होती है नीचे लटकती हैं, ये करेक्ट है। जमीन के अंदर होती है, ये भी करेक्ट है। खम्भों की तरह सहायता करती है, ये भी इसका पॉजिटिव है। तो बड़ा नेगेटिव आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, जड़ें भोजन का भंडारण करती हैं। जड़ों में कभी भोजन नहीं उपलब्ध होता, तना में भोजन इकट्ठा होता है, इसलिए नेगेटिव आंसर के अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। इतनी मेहनत करने के बाद में इस लाइक तो बनता है। एक नवनियुक्त पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में पढ़ाने से पहले आपकी सबसे पहली प्राथमिकता होगी। एक आप नए नए शिक्षक हैं, पर्यावरण शिक्षक के रूप में आपको सबसे महत्वपूर्ण क्या देंगे या महत्वपूर्णता क्या होगी या प्राथमिकता क्या होगी। फर्स्ट ऑप्शन है कक्षा में धीमी गति से सीखने वाले विद्यार्थियों की पहचान करना। सेकंड है विद्यार्थियों के लिए पाठन अनुसार विस्तृत नोट्स तैयार करना। थर्ड है शिक्षार्थियों का सामाजिक सांस्कृतिक प्रोफाइल विवरण तैयार करना। फोर्थ है पहले से पाठ्य योजना तैयार करना। तो नए शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे, जैसे दिया गया इसमें, तो हम क्या करेंगे, आंसर is the correct हो जाएगा थर्ड वाला, विद्यार्थियों का या शिक्षार्थियों का समाज सांस्कृतिक प्रोफाइल विवरण तैयार करना, क्योंकि यहां पर हम इन्वायरमेंट से अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। दूसरा क्या है कि अगर जहां पर हम बच्चे रहते हैं उसके अकॉर्डिंग या उससे जोड़ते हुए बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चे अच्छी तरह से सीख पाते हैं। और एन सी एफ यही कहता है कि इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग करिकुलम होना चाहिए या पाठचर्या होनी चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, साथ ही साथ में दोस्तों के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे आपको वीडियो प्राप्त होती रहे। कविताएं और कहानियां अध्याय सॉरी पर्यावरण अध्ययन की अंतर्वस्तु को पढ़ाने में प्रभावशाली है। ऐसा इसलिए है क्योंकि कविता और कहानियां ए बच्चों के परिवेश का समृद्ध चित्रण कर सकती हैं, बी है संदर्भित अधिगम परिवेश प्रदान कर सकती हैं, सी है विभिन्न अमूर्त अवधारणाओं की प्रभावशाली तरीके से व्याख्या करती हैं, डी है सृजनात्मक एवं बौद्ध सॉरी संदर्भ बोध का पोषण करती हैं। तो कविता और कहानियों के बारे में पूछा जा रहा है और इन्वायरमेंट में उनका क्या रोल होता है या क्या किस तरह से प्रभावी होती है, इस प्रकार की बात की जा रही है यहाँ पे। तो हमारा जैसे कि बच्चों के समृद्ध परिवेश का चित्रण करती है कहानी कविता, ये करेक्ट है क्योंकि कहानी और कविता इसी प्रकार से लिखी जाती है और संदर्भ अधिगम प्रवेश बनाती है, ये भी करेक्ट है। और विभिन्न अमूर्त अवधारणाओं, क्योंकि कहानियों में क्या है काल्पनिक पात्र होते हैं क्या है, तो इनके बारे में सोचने के लिए इफेक्ट डालती है, चिंतन करती है, तो ये प्रभावशाली तरीके से व्याख्यान कर सकती है या व्याख्या करती है, तो ये भी हमारे करेक्ट होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, बी और D is the correct answer हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ हम शेयर करते रहें दोस्तों के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कक्षा फोर्थ सॉरी फिफ्थ की शिक्षिका के रूप में आप ईंधन के संरक्षण प्रकरण को पढ़ाने के लिए निम्न में से किस संसाधन के उपयोग को सर्वश्रेष्ठ पाते हैं? फर्स्ट है पुस्तकें सॉरी संदर्भ पुस्तकें, सेकंड है पोस्टर, थर्ड है समाचार पत्र, फोर्थ है पाठ्य पुस्तक। अगर आप पांचवी क्लास की शिक्षिका हैं तो आप संरक्षण, ईंधन संरक्षण के बारे में सबसे ज़्यादा किसे महत्वपूर्ण देंगे पर्यावरण की पढ़ाने के लिए, तो कौन सा सबसे सर्वश्रेष्ठ होगा, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। या संसाधन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। तो देखा जाए तो इसका हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, क्योंकि समाचार पत्र के माध्यम से अच्छी तरह से बच्चों को पढ़ा सकते हैं, उसमें क्या नई नई चीज़ें मिलती रहती हैं। Is the correct answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कक्षा फिफ्थ सिक्स की सॉरी कक्षा फोर्थ की एक शिक्षिका विद्यार्थियों से कहती है कि वे अपने कार्य पत्रक, अवलोकन रिपोर्ट और सत्र में एकत्रित की गई सामग्री को एक फोल्डर में डालें डाल दें। इन फोल्डरों को कहा जा सकता है पोर्टफोलियो, दत्त कार्य सेकंड के अकॉर्डिंग, थर्ड है परियोजना कार्य, फोर्थ है घटना वृत्त अभिलेख। तो जैसे फोर्थ में फोर्थ में दिया गया है घटना सॉरी पोर्टफोलियो, तो हमारा आंसर हो जाएगा portfolio is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ में दोस्तों के साथ में। एन सी ई आर टी की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा फिफ्थ की पाठ्यपुस्तक में सुनीता अंतरिक्ष में शीर्षक पाठ स्पेस शिप में अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स के अनुभवों का वर्णन करता है। इसे शामिल करने के क्या कारण हो सकते हैं या होते हो सकता है। फर्स्ट है, यह घटना अंतरिक्ष यात्रियों की जिंदगी में झांकने का अवसर देती है। बी है, यह घटना स्पेसिस में भौतिक स्थितियों को वर्णन करती है। सी है, यह घटना स्त्री पुरुष लिंग या जेंडर रूढ़िवादिता को चुनौती देती है। डी है, यह घटना गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा को समझने में मदद करती है। तो जैसे कि क्वेश्चन बोला जा रहा है कि सुनीता विलियम्स जो स्पेस में गई थी तो उनका ये चैप्टर शामिल किया गया, तो वो क्यों किया गया, इसका कारण क्या हो सकता है। तो देखा जाए तो इसका जो मेन रीजन हो सकता है D is the correct answer, क्योंकि यहां पर गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा को समझने में हमें मदद मिलती है। Is the correct answer. Next question देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन की एक शिक्षिका निम्नलिखित कारणों से अपनी कक्षा का प्रारंभ कुछ मुख्य प्रश्न पूछते हुए करती है। सबसे कम प्राथमिक वाला कारण कौन सा, उसे चुनिए। तो यहाँ पे एक प्राथमिक कक्षा की एक शिक्षिका है, वो बच्चों में कुछ प्रश्न पूछ रही है जो कि सबसे कम कौन सा होगा, ये इसमें कारण पूछा गया है। फर्स्ट है, शिक्षार्थियों का चिंतन उद्दीप्त किया जा सकता है। सेकंड है, प्रश्न शिक्षार्थियों को उत्सुकता जगाते हैं। थर्ड है प्रश्न प्रकरण को संदर्भपरक बनाने में मदद करते हैं। फोर्थ है विद्यार्थियों का चिंतन सीमित किया जा सकता है। तो यहाँ पे सबसे कम उपयुक्त या कारण वाला पूछना है हमें, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है, इसलिए हमें ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है और उसका आंसर उस हिसाब से देना है। तो जैसे कि अगर हम बात करें तो प्रश्न पूछने से क्या है, बच्चों में चिंतन शक्ति उद्दीप्त होती है, is the positive. उत्सुकता बढ़ती है, is the positive, और संदर्भ पर मदद करती है कि इन्वायरमेंट बनता है। तो ये हमारे तीनों क्या पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं। तो हमारा सबसे जो क्वेश्चन का अकॉर्डिंग जो आंसर हो जाएगा वो हमारा हो गया फोर्थ वाला, क्योंकि बच्चों का चिंतन सीमित किया जा सकता है। ऐसा नहीं है अगर हम बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे उसका चिंतन क्या विस्तृत होता है, बढ़ता है। तो हमारे क्वेश्चन का अकॉर्डिंग जो आंसर हो जाएगा नहीं मैं, वो फोर्थ वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं साथ साथ में दोस्तों के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी क्रियाकलाप के लिए समूह बनाते हुए सामाजिक अध्ययन के शिक्षक को चाहिए कि वह है। फर्स्ट ऑप्शन है सुनिश्चित करे कि लड़के लड़कियों के समूह अलग अलग हों। सेकंड है उनके अंकों के अनुसार समूह बनाया जाए या बनाए। सेकंड है केवल दो समूह बनाए और प्रत्येक में बहुत से विद्यार्थी हों। फोर्थ, सभी प्रतियोगियों की सहभागिता और सहयोग सुनिश्चित करें। तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन पूछा गया है कि क्रियाकलाप करने के लिए समूह बनाते हैं सामाजिक अध्ययन के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए या क्या हो, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखो इसमें ये क्वेश्चन दिया गया है कि लड़के लड़कियों को अलग अलग समूह बनाना चाहिए, ये जेंडर की तरफ चले जाएगा, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए क्लास के अंदर। अंक के अनुसार ये भी नहीं करना होगा हमें कि अंक जिस जिस बच्चे के ज़्यादा आए उसके कम आए उसको इस तरह से नहीं करना हमें, क्योंकि बच्चे डिमोटिवेशन हो जाएंगे। यहाँ पर केवल एक नेगेटिव कीवर्ड आया हमारा, जहाँ पे वो सेंटेंस में दिख जाए तो वो आंसर हमारा नहीं होता है। इसका और भी कारण बताते हैं कि दो समूह बनाए, ऐसा नहीं अगर बच्चे ज़्यादा होते हैं और दो समूह में क्या बच्चे सीख नहीं पाएंगे। तो मैं सबसे जो बेहतरीन कार्य करना होगा वो करना होगा सभी बच्चों को प्रतियोगी सहभागिता के और सहयोग के लिए सुनिश्चित करें, प्रत्येक बच्चों को प्रिपेयर करें और सहभागिता के प्रत्येक बच्चों को सिखाए। इस प्रकार से मैं समूह बनाने क्लास के अंतर्गत। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा जिसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें साथ में और बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहे। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा है, विशेषता कौन सी नहीं होनी चाहिए, ये चीज पूछी गई जो कि प्राथमिक लेवल की बात की जा रही है। तो फर्स्ट ऑप्शन यह विद्यार्थियों की वैविध्यपूर्ण पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है। सेकंड है यह वास्तविक कहानियों और घटनाओं को शामिल करती है। थर्ड है यह परिभाषाओं और अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्यान करने पर केंद्रित करती है। फोर्थ है यह प्राकृतिक और सामाजिक संस्कृति परिवेश को एकीकृत तरीके से प्रस्तुत करती है।
तो देखो यहां पर अगर बात की जाए तो यहां पर फर्स्ट में पॉजिटिव बात की जा रही है, बेनिफिट मतलब बहुत सारे संसाधनों की बात कर रहा है तो पॉजिटिव है, यहाँ पे हमें आंसर देना नेगेटिव में। वास्तविक कहानियों घटनाओं को शामिल किया, ये भी पॉजिटिव में, ये भी हमें आंसर देना नेगेटिव में। फोर्थ में भी प्राकृतिक सामाजिक संसाधनों की बात की है, परिवेश की बात की जा रही है, तो ये भी आंसर हमारा पॉजिटिव में। तो ये हमारे क्या है सारे ऑप्शन पॉजिटिव में। तो हमारा जो आंसर देना है नेगेटिव में जाएगा, वो कौन सा जाएगा, थर्ड वाला। यह परिभाषा अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्यान या व्याख्या करने पर केंद्रित करती है। तो ये क्या परिभाषाओं की बात कर रहा है, रटंत प्रणाली की तरफ बात कर रहा है, ये केवल पुस्तकी ज्ञान की बात कर रहा है, इसलिए आंसर हमारा नहीं में हो जाएगा थर्ड वाला। तो इधर नेगेटिव आंसर ये तक हमारा करेक्ट होगा ये थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको वीडियो मिलती रहे। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के संदर्भ में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एन सी एफ दो हज़ार पाँच निम्नलिखित में से किसे प्रस्तावित नहीं करती? एन सी एफ किसे प्रस्तावित नहीं करती है? ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट है बच्चों के अनुभवों और संदर्भों से जोड़ना, सेकंड है हस्तपरक क्रियाकलाप, थर्ड है तकनीकी शब्दावली से परिचय कराना, फोर्थ है विषय अनुसार उपागम। तो देखो एन सी एफ जो कहता है वो क्या कहता है कि अनुभव होने चाहिए, पॉजिटिव में ये हमें नेगेटिव आंसर देना है। एन सी एफ कहता है हस्तपरक होना चाहिए, ठीक है, और एन सी एफ कहता है कि विषय अनुसार उपागम होना चाहिए, क्योंकि विषय जो होना है वो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, इस प्रकार से एन सी एफ कहता है। जो नहीं कहता वो क्या नहीं कहता, तकनीकी शब्दावली से परिचित करना। हमें प्राथमिक लेवल पर बच्चों को तकनीकी शब्दावली थोड़ी परिचित करानी है, हमें बच्चों को सिखाना है इन्वायरमेंट पर रखिए कि तो ये is the correct answer होगा थर्ड वाला। एन सी एफ यही कहता है और इसके अकॉर्डिंग क्या है हमारा आंसर हो जाएगा, नहीं के अकॉर्डिंग आंसर यही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में। प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों में शिक्षार्थियों में मानचित्र बनाने और समझने के लिए निम्नलिखित में से किन कौशलों या कौशलों के विकास की आवश्यकता है? ए है स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ, बी है स्थानों की सापेक्ष दूरी और दिशाओं की समझ, सी है प्रतीकों और स्केल पैमाने की समझ, डी है स्केल पैमाने के अनुसार स्पष्ट ड्राइंग बनाना। तो प्राथमिक लेवल की बात हो रही है, चित्र बनाने की बात की जा रही है और कौशल की विकास की आवश्यकता की बात की जा रही है क्वेश्चन में। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला, सॉरी सेकंड सेकंड वाला, सेकंड हो जाएगा, थोड़ा सा देखने में मिस्टेक हो गई। क्योंकि क्यों जाएगा, क्योंकि स्थानों की सापेक्ष स्थिति, बच्चे क्या है मानचित्र भराएंगे तो बच्चों को क्या है सापेक्ष स्थिति जान पाएंगे, दूसरा स्थानों की दूरी भी और दिशा को समझ पाएंगे, और जो कि सी बता रहा है कि प्रत्येक स्केल पैमाने की समझ भी कर पाएंगे बच्चे। तो यही is the correct answer हमारा हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ में दोस्तों के साथ में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आगामी वीडियो प्राप्त होती रहे। प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य संबंधित नहीं है? यह भी क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। कौन सा संबंधित नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों और सिद्धांतों को रटकर याद कर लेना। सेकंड है पर्यावरण को खोजने और के अवसर प्रदान करना। थर्ड है अवलोकन, मापन, भविष्य कथन और वर्गीकरण जैसे कौशलों का विकास करना। फोर्थ है भौतिक और सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशील विकसित करना। तो देखो ये हमारा पॉजिटिव में हमें आंसर देना है नेगेटिव में क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो हमारा पॉजिटिव ऑप्शन है ये, क्योंकि इससे क्या बच्चा सीखता है। अवलोकन, भविष्य कथन जैसे क्वेश्चन ये भी क्या है, इसे पॉजिटिव में ये हमारा, और अवसर प्रदान करना ये भी हमारा पॉजिटिव में। तो हमारा नेगेटिव में जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर हो जाएगा हमारा ये वाला, क्योंकि ये आंसर हमारा रटंत प्रणाली की तरफ जा रहा है। इस ऐसा हमें नहीं करना है प्राथमिक कक्षाओं में। Is the correct answer is the first. तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको वीडियो मिलती रहे। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।